हेलो दोस्तों नमस्कार, Omy Tech यूट्यूब चैनल के माध्यम से समस्त EPS 95 pensioners भाई बंधु आप सबका हमारे नए वीडियो में स्वागत है। दोस्तों आप सब जानते हैं कि पोस्ट कार्ड अभियान जो एनएससी के तरफ से चलाया जा रहा है, जिसमें माननीय प्रधानमंत्री जी को पोस्ट कार्ड के माध्यम से समस्त EPS 95 pensioners अपनी व्यथा को माननीय प्रधानमंत्री जी को बता रहे हैं और साथ ही साथ माननीय प्रधानमंत्री जी के तरफ से जो आश्वासन दिया गया था, जो वादा किया गया था कि समस्त EPS 95 pensioners की pension में बहुत ही जल्द वृद्धि होगी, वो अभी तक नहीं हो गई है, उसे याद दिला रहे हैं। तो आइए दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ के पोस्ट कार्ड में क्या-क्या होता है और किस प्रकार से पोस्ट कार्ड को माननीय प्रधानमंत्री जी तक भेजा जा रहा है। एक प्रारूप है, प्रतिरूप है, उसे मैं आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत कर रहा हूं और आप लोगों को दिखाने की कोशिश कर रहा हूं और पूरी बात को समझाऊंगा इस अपने नए वीडियो में। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सबसे ऊपर लिखा है नाम है, मोबाइल नंबर है और एड्रेस है। यहाँ पे जो नाम, मोबाइल नंबर, एड्रेस है यह लिखा जाएगा या यहाँ पे जो भी पेंशनर्स हैं वो अपना नाम, मोबाइल नंबर और एड्रेस लिखेंगे। और इसके बाद में जो भेजना है तो honourable prime, prime minister PMO एक सौ बावन साउथ ब्लॉक और इसके बाद में जो नई दिल्ली का एड्रेस डाला गया है, साथ ही साथ उसके नीचे आप देख सकते हैं पिन कोड भी डाला गया है। यह पिन कोड है, ये नई दिल्ली का है। नई दिल्ली माननीय प्रधानमंत्री जी तक भेजने का एक जरिया है जो यहाँ पे एड्रेस दिया गया है। माननीय प्रधानमंत्री जी का एड्रेस है, ये है पोस्ट कार्ड के फ्रंट ऑफ व्यू, पहला जो प्रिंट है उसका जो ये, पहले पेज का ये पूरा फोटोकॉपी है। चलिए दोस्तों मैं आपको सेकंड पेज में दिखाता हूँ क्या लिखा गया है इसमें और क्या है क्या नहीं है। दोस्तों जब हम इसके दूसरे पेज में आएंगे तो यहाँ पे लिखा गया है डेट है सात दो दो हज़ार बाईस और इसके आगे लिखा है the honourable prime minister sir we the सड़सठ lakh EPS 95 pensioners are struggling for our survival, medicine is far away, we are striving for our two times food even, please your kindness to the senior citizen of the country, we requested our minimum pension under EPS 95 pay schemes should be Rs 7500 plus DA and medical facilities through Ayushman Bharat Yojana with spouse. On 4th March 2020 and 5th August 2021, we with your good self and you have given our assurance. We are requested to kindly keep our promise and save the poor EPS 95 pensioners. Expecting an early action on this above issue with profound regards, your sincerely, member of VNSC. ये इस प्रकार से लेटर है जो माननीय प्रधानमंत्री जी को उनका वादा याद दिलाने के लिए समस्त EPS 95 pensioners की तरफ से माननीय प्रधानमंत्री जी को दिया जा रहा है। तो दोस्तों आपको ये लेटर कैसा लगा और एनएससी का सुझाव कैसा लगा आप हमें कमेंट कर बता सकते हैं। तो दोस्तों चलिए मिलते हैं किसी नए वीडियो में और नए अपडेट में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।